जंगन का राजा शेर, ये बात तो दुनिया का हर इंसान अपने बच्पन से सुनता आ रहा है, लेकिन ये कहवत अफरिका में ज्यादा सूट होती है जहां लायन्स राज करते हैं, क्यूंकि भारत के जंगलों का राजा तो बाग है, जिसके आगे शेर यानी लायन भी फीका पढ़ जाता है, खमागनी इन वेलकम, आज के इस वीडियो में हम इसी लेसर किंग यानी भारत के शेर और उनके छोटे से किंग्डम की बात करेंगे, जिस जानवर को दुनिया में किंग ओफ तजंगल का स्टैटस उपलब्द है, वो कहीं न कहीं टाइगर और चीता प्रो पोजिस होते हैं जैसे इन फाइटिंग, इनके आपस में लड़ने से लगा कर कैनिबलिजम तक, लेकिन उसका भी एक्चुली कारण ये है कि गिर में इतनी जगे नहीं है इतने सारे लायन्स के लिए, इसलिए इनका आपस में इतना टक्राव बढ़ रहा है, अब क्यूंकि इनके गिर के अलावा कहीं और सैंक्चुरी में जाने नहीं दिया जा रहा, तो ये डेट्स कितनी नैचुरल हैं ये आप कुछ सोच कर देगो, on paper इनके नैचुरल डेट्स के अंडर आ जाने की वज़े से इसको इतनी इंपोर्टेंस नहीं मिल रही है, और considering कि एशेटिक ल यानी रोड आठ किलोमेटर तक भी सुनी जा सकती है, ये आवाज किसी बिजली के कड़कने से कम नहीं होती है, एक ही ऐसी स्पीशीज हैं जो सोचल ग्रूप्स में रहते हैं, एक जोइन फैमिली की तरह, जिसे ओफिशल शब्दों में प्राइड का आ जाता है, अफरिका म प्राइड में एक या दो मेली होते हैं और शिकार मोस्ली सिर्फ फीमेली करती हैं, ओवरॉल हंटिंग में इनका सक्सेस रेट टाइगर्स के मुकाबले काफी बहतर है, आज से करीब सवा लाग साल पहले लाइन्स की दो और स्पीशीज एक्जिस्ट करती थी, केम लाइन्स पर भारत से लगा कर मिडलीस तक फैले हुए थे और आज सिर्फ गुजरात के एक जंगल में बचे हैं, गंजर्वेशन एफर्ट्स जरूर कही ना कही बहुत अच्छे रहे हैं, इस बात पर कोई डाउट नहीं है, क्योंकि ये लाइन्स ना सिर्फ बच गए बलकि इनकी सं अंखियां बढ़ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि ये एक healthy growth है, अंग्रेजी में keeping all the eggs in one basket वाली का आवत आपने सुनी होगी, अब अगर उस basket को कुछ हुआ, तो फिर सारे अंडे तो गए, अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि ऐसा भी क्या हो जाएगा, अब तक तो कुछ न उनमें से 900 के आसपास lions मर गए थे इस virus की वज़े से, कुछ महिनों के अंदर, तब ये एक mystery थी, लेकिन research के बाद इसे canine distemper virus का नाम दिया गया है, ये एक तरह की neurological बिमारी है, और mostly dogs, raccoons, skunks और foxes वगेरा में होती है, लेकिन ये उनसे share जैसे carnivores में भी आसानी से फैल सक बगेरा, 2018 में इसी canine distemper virus की वज़े से करीब 30 lions गिर forest में मारे गए थे, लेकिन इस बात पर ध्यान देना कि जहां serengeti 15,000 square kilometers का area है, वहीं गिर national park टोटल 1500 square kilometers भी नहीं है, मतलब serengeti के इतने बड़े area में भी 30% lions वाइरस से मारे गए थे, तो गिर जो बहुत congested सा हो गया इन जानवरों के लिए, उसमें तो किस्मत से ही बच गए lions, वरना ये number 30 का 300 अराम से हो सकता था, especially cause यहां के lions अपने African subspecies के comparison में, देशी कुत्तों के संपर्क में तो बहुत जादा आते रहते हैं, फिर इसके बाद गुजरात Biotechnology Research Center ने इसके लिए vaccines भी बनाये हैं, और US से इसके vaccines import किये गए थे, और ये disease control में भी आई है, लेकिन यहांपन मेरा point ये है कि ये तो चलो एक बिमारी है, जिसने इतना बड़ा नुकसान नहीं किया, लेकिन इसकी तरह कुछ और भी तो चीज़े हो सकती हैं, जिनके लिए हम अभी से prepared नहीं हैं, बिमारियां भी कई तर से निकलाता गिर के, ऐसे और भी बहुत से examples हैं, जो पूरी तरह से lion population को wipe out करने की शमता रखते हैं, अगर ये lions एक ही जगे पर रहें, इसलिए इन lions को एक ही जंगल में रखना एक बहुत बड़ा risk है, अच्छा natural disasters और बिमारियों से बचना तो चलो एक precaution हो गया, तो इनके existing problem की बात करते हैं, इनके gene pool की, गीर के lions में inbreeding एक बहुत बड़ी लेकिन underrated problem है, जिसके बारे में ज्यादा बात नहीं होती, inbreeding मतलब जब closely related family members, जैसे भाई, बहन, cousins, आपस में बच्चे पैदा करने लग जाएं, सुनने में कितना भी अजीब लगे, पर animal world में ये कोई नहीं बात नहीं है, लेकिन inbreeding का बहुत ज्यादा होना बेहद ही खतरनाक है, इससे जो बच्चे पैदा होते हैं, उनमें genetic problems होने की chances बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि अपने माँ और बाप से एक ही तरह के genes inherit करते हैं, इस तरह से पैदा हुए जानवर फिर physically deformed होंगे, ब इसके अलावा जो हम आए दिन गुजरात की सडकों पर शेर गुमते हुए देखते हैं, क्या लगता है उसका कारण क्या होगा, उसका एक ही कारण है कि इनकी population बढ़ रही है और गिर का जंगल चोटा पड़ रहा है, और आए दिन हम news में देखते भी हैं कि किस तरह गिर के आसपास के गाओं में लाइन्स कभी सडक पर गुमते दिख जाते हैं, कभी ट्रक या ट्रेन से मारे जाते हैं, तो कभी बिजली के तारों से और यहां तक की खुले कुए तक में गिर चुके हैं, जब इस तरह के हाथ से सामने आते हैं, जो जंगली जानवरों के लिए अफरीकी चीतों के आने से कई साल पहले, 2013 में, एक्चुली गिर से लाइन्स को कुनो नैशनल पार्क में ट्रांसलोकेट करने का ओरिजनल प्लान था, यह सिर्फ एक सुजाव नहीं था, बलकि इस पर सुप्रीम कोर्ट का ओर्डर तक निकल चुका था, मार्च में सुप्र अफरीका से चीते जरूर आगएं कुनों में, अब मैं इस बात को अगर गुजरात गवर्मेंट की प्राइड, प्रेस्टीज और एक फॉल्स सेंस ओफ ओनर्शिप अफ द लाइन्स नहीं कहूं, तो और क्या कहूं, क्योंकि यह कोई बताने वाली बात नहीं है कि कि किसी भ अगर प्रोजेक्ट इतना सफल है, क्योंकि टाइगर्स लिटरली थ्राइव कर रहे हैं भारत के जंगलों में, कोई एक स्टेट उन सब को पकड़ कर थोड़ी ना बैटा है, अगर 2013 में ही कुछ लाइन्स को कुनों नेशनल पार्क में ट्रांसलोकेट कर दिया होता, तो अगलग जगे पर wild lions की population होने से, अगर कभी किसी भी वज़े से एक जगी lions खत्रे में आए, तो दूसरी जगे से lions को उस जगे भेज कर उन्हें फिर से populate किया जा सकता है, और इससे जो कई सालों बाद genetic diversity के फाइदे मिलते हैं, वो अलग, लेकिन अब कुनों नेशनल पार् जाने की chances तो ना के बराबर हैं, पहले ही चीते बड़ी मुश्किल से survive कर रहे हैं, बड़ी मुश्किल से जिंदा हैं वहाँ पर, अगर lions जैसा बड़ा predator आ गया, तो ये तो जो बचे कुछ हैं वो भी मारे जाएंगे, लेकिन अब lions की population इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है, कि इससे गिर के आसपास रहने वाले लोगों को परिशानी होने लग गई है, पहले तो ये ज्यादा तर सिर्फ गाय बैस बकरी पर हमले किया करते थे, लेकिन फिर इन्होंने इंसानों पर हमले करने भी शुरू कर दिये हैं, अब जैसे जैसे शेरों की आबादी बढ़ती जा प्लान किया है, लेकिन बार्डा वाइलनाइफ सेंक्चुरी गिर से सिर्फ सो किलोमेटर की दूरी पर है, बेसिकली सेम ही एरिया है अगर लायन्स के टेरिटरी इसके परस्पेक्टिव से देखा जाये तो, मतलब on paper तो अब ये हो गया कि लायन्स को गिर से दूसरी जगे पर शिफ्ट कहा कर रहे है, बार्डा में, जस्ट सो किलोमेटर दूर, गिर के इतने पास होने की वज़े से, यहाँ पर कोई सेकेंडरी लायन पोपुलेशन तो नहीं बनेगी, ये बात तो मान के चलो, उसके लिए तो इन्हें किसी दूसरे स्टेट के जंगल में ही बेजन आशा करता हूं कि बहुत देर हो जाए उसके पहले गवर्मेंट इस इशू पर भी ध्यान दे और लायन्स की एक सेकेंडरी पोपुलेशन बनाने पर भी काम करे, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, अगर पसंद आया हो तो इसे शेर जरूर करना, जय हिंद, ज आपके वारत.